हलो एवरिवन जैस्री गनीश वो दिख तो ऐसे ही रहे हैं जैसे वो आपसे दूर हो रहे हैं दूर जा रहे हैं कभी लौट कर नहीं आएंगे पर ऐसा है नहीं सिच्चवेशन आपसे भी ज्यादा ताकतवर होती है अगर लाइफ को कोई लेसन सिखाना हो तो वो कैसे भी कुछ भी करके वो सिखा ही देती है जो आपके साथ हो रहा है जो आप फील कर रहे हो जो हुआ है आप दोनों के बीच में कुछ तो होगा जो आपको अंदर से फील हो रहा है कि उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था या आपको नहीं करना चाहिए था ये जो दिल बार बार आपको कह रहा है जिसे आप इग्नॉर करते चा रहे हो और अपने दिमाग की सुनकर रो रहे हो क्या ये चीज आपको आपका प्यार लोटा देगी अरे वो आएंगे आपके प्यार के लिए तरस्ते आएंगे आपसे भीख मांगेंगे माफी की पर इसलिए नहीं कि आप रो रहे हो दुख में हो बलकि इसलिए क्योंकि आप उनका प्रम्त तोड़ोगे जो उने है कि आपको वो जितना चाहे उतने तकलिफ दे सकते हैं और आप जीहा कर करके लेते रहोगे जी नहीं ये सच्चाई नहीं है सच्चाई ये है कि आपने जिन्होंने सच्चा प्यार करने की ताकत रखी है वो इस तरीके से हारेंगे नहीं रो ही तो रहे हो आप सीने में दर्द ही तो हो रहा है माइन्ड में याद ही तो आ रही है उनकी पर प्यार तो आपका ही सच्चा निकला ऐसे बड़ी जीत इससे बड़ी जीत क्या होगी और सिर्फ ये सच्ची बात ही आपको हील करेगी आपको वो राद दिखाएगी जिस पे जाने के बाद सिर्फ आपके ये परसन ही नहीं और भी कई लोग आपको पाने के लिए प्रे करेंगे आपको क्या लगता है कि वो आपको इस तरीके से हर्ट करके इतना गहरा रिष्टा बना कर आपको इतना प्यार करके वो एक चुटकी बजा कर आपको भूल जाएंगे नहीं जी नहीं उनके माइन की मेमरी में आप अच्छे से बसे हो पर वो तो आपसे अलग हुए हैं बड़ी बड़ी बाते करके हर्ट किया है उन्होंने आपको वो कितने कूल हैं ये दिखाया है आपको तो फिर कैसे वो मु उठा कर दूसरे दिन ही आजाए आपके पास ये कहने के लिए कि उनको आपकी याद आ रही है वो नहीं आएंगे ऐसे आपके पास पर वो आएंगे जरूर वो रोज घूमने जा रहे हैं वो रोज अपनी पिक्स डाल रहे हैं कि उनसे ज्यादा कूल कोई है ही नहीं क्यूंकि उन्होंने किसी का दिल तोड़ा है और ये तो एवार्ड मिलने वाली बात है है ना बिलकुल नहीं है पर वो तो ऐसा ही बिहेव कर रहे हैं वो आप और आप देख देख कर दुख कर रहे हो कि वो ऐसे कैसे कर सकते हैं वो कर सकते हैं क्योंकि वो आप चितने विजडम फुल नहीं हैं आपको पता है किसी का दिल तोड़ना इस नौट कूल किसी को हर्ट करना इस नौट खुड करमा पता है ना आपको फिर क्यों रो रहे हो आज तक उन्होंने जो कहा आपसे आपने वो ही किया तो अब भी वही करो जो वो चाहते हैं वो आपको याद ना आए वो सारे चीजे करो उन्हें जाना है जाने दो तब वो वही करेंगे जो आप चाहते हो आपका पीछा आप ऐसा कैसे सोच सकते हो कि आप अनलकी हो कि आपकी लाइफ सबसे खराब है आपकी किस्मत प्यार में खराब है किसने बोला ये आपको भगवान ने बोला बताए क्या यूनिवर्स ने कहा आपसे कि आप अल्लकी हो नहीं कहा किसने कहा ये सब आपसे आपके कुछ दोस्तों ने या जिस परसन को खुद को नहीं पता प्यार क्या होता है उसने या खुद आपकी सोचने इन में से आपको किसी की बात नहीं सुननी है आपको बस एक बात याद रखनी है क्यों यूनिवर्स ने अभी तक नहीं कहा ये सब जो सब कह रहे है मतलब आप लकी हो प्यार में आप लकी हो लाइफ में लकी हो अपने हर लाइफ के पार्ट में और लकी हो कि आपको इस पर्षन के सच्चाए अभी पता चल गई अगर ओर लेट हो जाती तो वो सब भी खो देते जो अभी भी यूनिवर्स देना चाहते हैं आपको आपके पर्षन जिनको अभी बहुत रिग्रेट करना बाकी है उन्हें अपने राह पे चलने दीजी क्यूंकि ऐसे ही चल कर उनकी आँखी खुलेंगी आपको लेकर वो समझ पाएंगे आपकी इंपोर्टेंस समझ पाएंगे कि आप अनलकी नहीं हो अनलकी है जो सच्चे प्याव को समझ नहीं पाए कद्र नहीं कर पाए वो तो अपने लिए फ्यूचर बना रहे हैं आपकी तरस पर आप क्या फ्यूचर बना रहे हो अपने लिए क्यूंकि तरसोगे तो नहीं आप उनके लिए वो तो उनका काम है फिर आपका काम क्या होगा डिसाइड कीजे जरूरी है एंक कुछ्यू श्यास्त्री करनेश दिए